पीपल एंड हिस्ट्री के लेटेस बाइग्रफी अलर्ट के लिए बेल आइकों दबाना ना भूलें ये दासा है एक ऐसे मुजीशन की जिसने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की साउंड बदल के रखती नाम राहुल देव बॉर्मान और प्यार से बुलाते हैं हम इने पंचम दा आड़ी बर्मन का जन्म हुआ था 27 जून सन 1949 में इनके पता ससिन देव बर्मन एक बहुत जबर्दस मीजी टेरेक्टर रहे और इनकी ममी मीरा देव बर्मन भी बहुत यूंदा संगीत ग्यानी थी ये लोग शुरुआती दोर में कलकत्ते में रहते थे हाला कि शुरू में आड़ी बर्मन का नाम रखा गया था टूबलू लेकिन बाद में आड़ी बर्मन रो रहे थे और सुर्था पाँचवा याने की पा पंचम और इस वज़े से इनका नाम पंचम रख दिया गया अखियों में छोटे छोटे सपने से जाएगे वहियों में नींदी आके पंच लगाएगे चंदा में जूले मेरी बिटी आरानी चांद मीरे जूलू आड़ी बर्मन की शुरुवाती पढ़ाई लिखाई हुई वेस्ट बेंगॉल में आड़ी बर्मन ने बच्पन में दिखा दिया था कि ये बहुत जबर्दस साजिन्दे बनने वाले हैं इन्होंने एक धुन बनाई थी और अपने पिताजी को सुनाई और उसके बाद सन 1956 की फिल्म फंटूश में उस धुन को इस्तमाल किया गया एजडी बर्मन दुआरा गाना था एए मेरी टोपी पलट किया ये किस्सा भी मशूर रहा कि जब आडी बर्मन बहुत छोटे थे तो इन्हें सांस के तकलीफ थी ठीक से ये बोल नहीं पाते थे और गाने के लिए तो इन्हें मना ही कर दिया गया था क्योंकि फेपड़ों में वो ताकत ही नहीं थी और तब आडी बर्मन से कहा गया कि तुम जाओ और कुए में तेरते रहो रोज तेरोगे तो तुमारे फेपड़ों में ताकत आईगी और इस तरह से आडी बर्मन ने स्विमिंग करकर के अपने आपको सुधारा और फिर जो आवाज बन कराया आडी बर्मन उसका तो कोई मुखाबला ही नहीं आडी बर्मन दरसल हार्मोनिका प्ले किया करते थे और स्कूल के दिनों में ही इन्होंने एक दिन अपने पिता से कह दिया था कि मैं बड़े होकर आप से भी बड़ा संगीतकार बनूँगा वो और बात है कि जब पंचमदा धीरे धीरे बड़े हो रहे थे और इनके पिता ने पूशा था इनसे कि तुम बड़े होकर क्या बनना चाहते हो तो इन्होंने कहा था कि मैं साइकल अच्छी चलाता हूँ इसलिए बड़े होकर भी मैं साइकल चलाने वाला ही बनूँगा इनके पिता ने तब समझाया था कि दोखो बेटा मैं टेनिस बहुत अच्छा खेलता हूँ लेकिन मैं टेनिस के खेलाड़े नहीं मैं संगीतकार बना तो तुम्हें भी एक चुनाफ करना पड़ेगा साइकल चलाने और संगीतकार बनने के बीच में तो तुम देख ले ना तुम्हें क्या बनना है और यकिनन चुनाफ तो संगीतकार का ही हुआ अपने पता S.D. बर्मन को असिस्ट किया करते थे और तब R.D. बर्मन के अच्छे दोस्तों महान फिल्मेकर गुरूदत ने कहा था कि मैं पंचम को लेकर एक फिल्म बनाना चाहता हूं फिल्म को नाम रखा गया राज और पहली बार R.D. बर्मन बतौर इंडिपेंडेंटन म्यूजिक डिरेक्टर काम करने वाले थे हाला कि इस बात से S.D. बर्मन बहुत दुखी थे उन्हें लग रहा था कि गुरूदत इनके बेटे को बिगाड रहा है इतनी जल्दी म्यूजिक डिरेक्शन का ब्रेक नहीं मिलना चाहिए थोड़ा और संघर्ष करना चाहिए पंचम को और जीत S.D. बर्मन की ही हुई फिल्म राज डिब्बे में बंद कर दी गई उसके बाद सनु 1961 में महान कोमीडियन और एक्टर महमूद ने आड़ी बर्मन को मौका दिया जिसने इनकी किसमत बदल के रख दी फिल्म आई थी छोटे नवाब जिसमें एक से बढ़कर एक गाने थे और घर आजा घिर आए बदरा ये तो लदा मंगेशकर ने गाया था उसके बाद फिल्म भूत बंगला में भी महमूद सहाब ने आड़ी बर्मन का ही म्यूजिक लिया इनके गाने तो बड़े मकबूल हो रहे थे लेकिन अभी भी आड़ी बर्मन को कोई बहुत बड़ा संगीत कार मानने को तयार नहीं था क्योंकि उस वक्त इनके पिता इजड़ी बर्मन का ही दबडबा बहुत था नौशाद सहाब, शंकर जैकिशन की महान जोड़ी, रोशन सहाब और ये फेहरिस्ट इतनी लंबी है कि देखेंगे तो पता चलेगा कि आड़ी बर्मन कैसे उस लाइन में खड़े हो सकते थे और शंकर जैकिशन ही संगीत दिया करते थे, लेकिन इस बार मजरू सुल्तानपूरी ने कहा कि पंचम को मौका दिया जाना चाहिए फिल्म के प्रेडूसर नासिर हुसेन ने ये बात मानी आड़ी बर्मन बहुत नववस थे, बहुत परिशान क्योंकि शमी कपूर के सामने उन्हें धुने सुनानी थी शमी कपूर खुश तो बहुत हुए लेकिन तारीफ नहीं की जब आड़ी बर्मन ने और धुने सुनाई तब जाकर शमी कपूर ने तारीफ की और फिल्म तीसरी मंजिल का इन्हें म्यूजिक डिरेक्टर बनाया गया तीसरी मंजिल के बाद पंचमदा ने कभी पलटकर न देखा फिर आई फिल्म बहारों के सपने, प्यार का मौसम, जादों की बारात ये फिल्मे महान फिल्मे कर नासिरों से नहीं बनाई थी लेकिन इन बर्सों में भी आड़ी बर्मन अपने पिता के असिस्टेंट डिरेक्टर ज़रूर बने रहे आड़ी बर्मन के साथ रफी साब रहे के किशोरदा, आशाताई रहे के लता मंगेश कर, मुकेश जी रहे के मन्ना बाबू, इन सभी ने बहुत से गाने गाए आड़ी बर्मन के निजी जीवन की तरफ रुख करें तो हमें पता चलता है कि इनका विवा हुआ था रिटा पटेल से 1966 में शादी हुई और 1971 में तलाग भी हो गया और बाद में आड़ी बर्मन और आशा भोसले की शादी की खबर भी आई आड़ी बर्मन और राजशन्ना की जोड़ी को भी खूब सलामिया मिली शक्ती सामनता रहे कि देवानन्द सभी ने आड़ी बर्मन के संगीत का खूब लाब उठाया गोलमाल जैसी कॉमेडी फिल्म रही कि घर जैसी एमोशनल फिल्म हर जगा आड़ी बर्मन का संगीत सब के सर चड़के बोला ये मस्तानी डगल मतवाली वादिया बाहों को थामती रंगीली डालिया ऐसा सभा मिलता है रे कहा हरे मुझको ऐ दिल लगतो गुम हो जाने देया बड़े बड़े हीरोज के बच्चे लॉंच किये गए और उनकी पहली फिल्म का संगीत आड़ी बर्मन नहीं दिया चाहे वो कुमार गौरव रहे कि सनी दे ओल या फिर संजदात एक वक्त ऐसा भी आया जब आड़ी बर्मन की 20 से लेकर 22 फिल्मे लगातार फ्लॉप होई सूपरस्टार्स, राजविश खन्ना और अमिताब बच्चन को अच्छा म्यूजिक देने के बावजूद आड़ी बर्मन की तरफ को देखने को तयार नहीं था दिरे-दिरे इनकी माली हालत भी बिगडी और मान सिक तनाव भी बढ़ता गया आड़ी बर्मन को एक फ्लॉप म्यूजिक डिरेटर कहके पुकारा जाने लगा असी के दशक में ये बहुत परिशान रहते थे, दिल की बिमारी ने भी इने पकड़ लिया था इनके संगीत की तो इज़त होती थी, लेकिन कुछ फिल्मेकर्ज ने इने साइन करके ड्रॉप कर दिया फिल्म थी राम लखन, जिसके लिए आड़ी बर्मन का नाम आया सामने, खबरे मी बनी एकिन अंत में लक्ष्मी कान पैरेलाल की जोड़ी चुनी गई फिल्म राम लखन के लिए आनंद बक्षी रहे के गुलजार सहाब, जावेद अख्तर रहे के मजडू सुल्तान पूरी, एक चबढ़कर एक गीतकार के लिए इन्होंने बड़ी अच्छी धुने बनाई भारतिय शास्त्रे संगीत और पास्षात्य संगीत का मिश्रण आडी बर्मन ने इस तरह से तयार किया कि हर तरफ पंचम पंचम का ही बोल बाला था और नब्बे के दशक में विद्वी विनो चोपडा की फिल्म आई 1942 अलव स्टोरी इस फिल्म से आडी बर्मन ने वापसी की फिल्म का संगीत सभी को पसंद आया आडी बर्मन ने बता दिया था कि वो क्या है जिस फिल्म इंडस्ट्री ने बड़ा तेरे स्कृत किया था इने अब वो दुबारा इने पुरे स्कृत करने को तयार थी लेकिन इसे पहले आडी बर्मन 1942 अलव स्टोरी के संगीत के खुशी मना थे ये डूब गए मौत के अंधेरे में चार जन्वरी सन 1994 आडी बर्मन ने आखरी सासे ली और दिल का दौरा पढ़ने के बाद इनकी नित्य हो गए पर पंचम मरा नहीं पंचम मरते नहीं पंचम का संगीत सदैव हमारे साथ रहेगा महान प्रतिबाहों के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपलन हिस्ट्री